नमस्कार, मैं हूं श्रेया आर्या और आप देख रहे हैं India News Sports. Rohit Sharma की अगुवाई में T20 series के लिए जो तमाम प्रमुख खिलाड़ी हैं वो अब वेस्ट इंडीज पहुंच चुके हैं। हाल ही में BCCI की तरफ से एक वीडियो साझा किया गया और तमाम सोशल मीडिया पर फैंस का भी रिएक्शन आने लगा है कि अब जल्द ही यहां पर T20 के जो प्रमुख खिलाड़ी हैं यहां पर भारतीय टीम के दिखने वाले हैं हमें मैदान पर। फिलहाल के लिए जो भारतीय टीम पहुंची हुई है वेस्ट इंडीज के दौरे पर, ओडीआई सीरीज में वो खेल रही है और शिखर धवन की अगुवाई में अभी तीन मैचों की ये जो वनडे सीरीज है वहां पर भारतीय टीम पहले ही दो शून्य से आगे है। इस सीरीज का अंतिम मैच खेला जाना है सत्ताईस जुलाई को, लेकिन उससे पहले ही यहां पर भारतीय टीम जो T20 में उतरने वाली है, जो उसके प्रमुख खिलाड़ी हैं उनमें Rohit Sharma है, उसके साथ साथ भुवनेश्वर कुमार वहां पर मौजूद है, Dinesh Karthik, साथ ही साथ रविचंद्रन अश्विन को मौका मिला है। उसके बाद Rishabh Pant ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करने में जाने जाते हैं, वो यहां पर पहुंच चुके हैं त्रिनिदाद पे और BCCI ने इसकी जानकारी अपने ट्विटर हैंडल से साझा की है सभी फैंस के साथ। तो देखना यही है कि अब जैसे ही यहां पर पहले तो किस मोड पर वनडे सीरीज खत्म होती है, क्योंकि लगातार बारह सीरीज जीतने का रिकॉर्ड भारतीय टीम ने बना लिया है। वेस्ट इंडीज को यहां पर वेस्ट इंडीज के खिलाफ यहां पर जो जीत है भारतीय टीम की वो अब बारह सीरीज की हो चुकी है। और यहां पर देखना यही है कि क्या कुछ इसी तरह का रिकॉर्ड जब Rohit Sharma की अगुवाई में भारतीय टीम T20 के फॉर्मेट में उतरेगी तो वहां पर बना पाती है या नहीं। आपको बता दें कि इंग्लैंड सीरीज के बाद वहां पर वनडे भी हुआ, फिर उसके बाद T20 series हुई, उसके बाद वनडे सीरीज से पहले जो वेस्ट इंडीज के खिलाफ हो रही है आराम दिया गया था जो तमाम प्रमुख खिलाड़ी हैं, क्योंकि ये प्रमुख खिलाड़ी इंग्लैंड के सीरीज पर लंबे वक्त से मौजूद थे, इनकी वर्कलोड मैनेजमेंट को देखते हुए BCCI ने इन्हें आराम दिया था। लेकिन अब यहाँ पर एक बार फिर से जो तमाम बड़े नाम है, Dinesh Karthik, Rohit Sharma, Rishabh Pant, भुवनेश्वर कुमार, वो यहाँ पर पहुंच चुके हैं T20 series के लिए। और T20 series महज एक दिन के अंतराल पर शुरू हो जाएगी, क्योंकि सत्ताईस को यहाँ पर वनडे सीरीज खत्म होनी है वेस्ट इंडीज से, और उसके बाद उनतीस जुलाई से जो भारत की पांच मैचों की T20 series होनी है वो यहाँ पर शुरू हो जाएगी। और एक बार फिर से हमें हिटमैन शर्मा मैदान पर वापसी करते हुए दिखेंगे। अब इंग्लैंड के खिलाफ काफी अच्छे टच में दिख रहे थे, एक अर्धशतक भी लगाया था Rohit Sharma ने, लेकिन कहीं ना कहीं उसके बाद अच्छी शुरुआत को वो बेहतरीन पारी, बड़ी पारी में तब्दील नहीं कर पाए, इसकी कमी उनकी बल्लेबाजी में दिखी थी। अब फैंस को उम्मीद होगी कि यहां पर जब वो वेस्ट इंडीज के खिलाफ उतरेंगे तो इस कमी को दूर करते हुए नजर आएंगे। एक अहम बात आपके लिए यहां पर यह है कि virat kohli को जैसा कि आप सभी को पता है पहले से आराम दिया गया था, वो यहां पर मौजूद नहीं होंगे तमाम बड़े नामों के बीच, लेकिन उनके अलावा जो प्राइम नाम है, जो सबसे बड़े नाम है जिनको लेकर BCCI यहां पर T20 वर्ल्ड कप के बारे में सोच रही है, वो एक बार फिर से अब मैदान पर दिखने वाले हैं, क्योंकि जो प्रमुख टीम है वहां एक बार फिर से वेस्ट इंडीज पहुंच चुकी है और जो आने वाले वक्त में एशिया कप होना है वो T20 के फॉर्मेट में होना है। साथ ही साथ अगर बात करें तो T20 का वर्ल्ड कप यहाँ पर है उसके कुछ ही वक्त के बाद, तो फिलहाल के लिए अगर यहाँ पर देखें तो तैयारियों का अच्छा मौका है।
यहाँ पर T20 series जब खत्म हो जाएगी तो उसके बाद ऑस्ट्रेलिया और उसके बाद साउथ अफ्रीका से भी भारतीय टीम को यहाँ पर सीरीज खेलना है। तो देखना यही है कि ये जो मौके यहाँ पर मिल रहे हैं और साथ ही साथ जो T20 की सीरीज है उनमें मैचों की संख्या भी बढ़ाई गई है, पांच-पांच मैच अब होने लगे हैं। साफ है कि भारतीय टीम को BCCI की तरफ से अपनी तैयारियों को पुख्ता करने का बेहतरीन मौका दिया जा रहा है। अब देखना यही है कि जो तमाम खिलाड़ी जो फॉर्म में है वो अपनी फॉर्म को और कितना बेहतर बना सकते हैं और जो आउट ऑफ फॉर्म है वो फॉर्म में कब तक वापस आ सकते हैं। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। अगर आपको ये अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक करें, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक दें और साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर दें।